नमस्कार, NAGPUR हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
शहर ही नहीं, पूरे विदर्भ सहित आस पड़ोस के क्षेत्रों में भी NAGPUR का मेडिकल अस्पताल सबसे बड़ा है। इस अस्पताल पर एक बड़ी आबादी का भार है। कोरोना काल में इस अस्पताल ने लोगों का भरपूर साथ दिया और आगे भी उम्मीदें बरकरार है। लेकिन शनिवार को यहाँ बड़ा हादसा होते होते टल गया। यहाँ के लिक्विड ऑक्सीजन आपूर्ति टैंक की पाइपलाइन में लीकेज की खबरों ने प्रशासनिक अमले को हैरान कर दिया। अच्छी बात ये रही कि समय गंवाए बिना अस्पताल स्टाफ ने मुस्तैदी के साथ रोगियों के लिए न सिर्फ ऑक्सीजन की आपूर्ति बहाल रखी, बल्कि लीकेज ठीक करने के लिए भी युद्ध स्तर पर मशक्कत जारी रखी। नतीजा सब कुछ सुखद रहा, मगर इसी को लेकर चिंता उभरी है। चिंता इसीलिए क्योंकि कोरोना संक्रमण की गति को देखते हुए ऑक्सीजन आपूर्ति में किसी भी अस्पताल में व्यवधान खतरनाक साबित हो सकता है। नासिक में गत वर्ष 21 अप्रैल को जाकिर हुसैन नगर पालिका अस्पताल में भगदड़ मच गई थी। वह ऑक्सीजन टैंक से अचानक ऑक्सीजन लीक होने लगी। ऑक्सीजन के टैंकर से टंकी में रिफिल करते वक्त वॉल में लीकेज शुरू हुआ और देखते ही देखते पूरा अस्पताल परिसर धुआं धुआं हो गया। लेमन आइडियाज ने विदर्भ इंडस्ट्रीज एसोसिएशन के सहयोग से 16 जनवरी को वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर राष्ट्रीय उद्यमी दिवस मनाया। कार्यक्रम को TIEE Nagpur Vidarbha economic development council और NAGPUR फर्स्ट संस्थाओं द्वारा समर्थित किया गया था। पुरस्कार समारोह के लिए इस वर्ष की थीम भारत के उद्यमी थी, जहां विदर्भ और भारत के अन्य टियर 2, टियर 3 शहरों के 20 सफल उद्यमियों को सम्मानित किया गया। 16 जनवरी 2016 को प्रधानमंत्री ने startup India action plan launch नामक कार्यक्रम के तहत भारत में स्टार्टअप परिस्थिति की तंत्र को बढ़ावा देने के लिए कई लाभों और योजनाओं की घोषणा की। ये वास्तव में भारतीय उद्यमिता और स्टार्टअप के लिए एक ऐतिहासिक दिन था। एक उद्यमी के लिए ये बहुत सराहनीय आंदोलन था जो भारतीय धरती पे पनपने की इच्छा रखता है। समारोह को संबोधित करते हुए कार्यक्रम के मुख्य अतिथि केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि उद्यमिता को महत्व देने के लिए वह लेमन आइडियाज और VIA जैसे संगठनों के बहुत आभारी है। किसी भी उद्यम या स्टार्टअप को फलने फूलने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज संसाधन, धन और प्रौद्योगिकी है। इन तमाम जरूरतों को पूरा करने हेतु सरकार हर संभव प्रयास करेगी। महामेट्रो की NAGPUR मेट्रो रेल परियोजना जहां नागरिकों को विश्वस्तरीय परिवहन सेवा उपलब्ध करा रही है, वहीं इसके साथ ही भारतीय संस्कृति की परंपरा को जतन करने की दिशा में भी कार्य कर रही है। मेट्रो के विविध स्थानों पर कलाकृतियों को अनोखे अंदाज में प्रस्तुत किया गया है, जो मनोहारी छटा बिखेर रही है। इसी तर्ज पर मार्केट परिसर में पिल्लर पर कृषि प्रधान भारत देश की महत्वपूर्ण पोला त्योहार के उत्सव को कलाकृतियों के माध्यम से साकार किया गया है। मेट्रो स्टेशन में कई तरह की कलाकृतियां हैं। खंभों में भी अनोखे और मनोरम दृश्य दिखाई देते हैं। छत्रपति नगर मेट्रो स्टेशन के पास बने खंभे पर चले बड़े साथ साथ और सुभाष नगर मेट्रो के पास बने खंभे पर फ्लोमिंगो पक्षियों का समूह बनाया गया है। इसी तारतम्य में महामेट्रो ने कॉटन मार्केट मेट्रो स्टेशन के पास एक पिल्लर पर पोले का दृश्य बनाया है। पोला त्योहार वैसे तो ये हर जगह और खासकर ग्रामीण इलाकों में बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है। इसे किसानों के अनोखे त्योहार के रूप में माना जाता है। कॉटन मार्केट क्षेत्र में छोटा और बड़ा पोला मनाने का इतिहास रहा है। श्री तारण तरण दिगंबर जैन समाज के संयुक्त तत्वावधान में शिविर का उद्घाटन महापौर दयाशंकर तिवारी के हस्ते संपन्न हुआ। इस अवसर पर प्रमुख रूप से विधायक विकास कुंभारे, किशोर पालांदुरकर, अध्यक्ष भाजपा मध्य नागपुर, पार्षद संजय बालपांडे, पार्षद विद्या कन्हेरे, पार्षद सरला नायक, पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष रविंद्र पैगवार, सतीश पेंढारी जैन, विक्रांत जैन, संजय टक्का मोरे, पंकज बोहरा, प्रशांत मानेकर, महेंद्र टक्का मोरे, संतोष जैन, सुनील जैन, मुन्ना लखेटे, राजेश कन्हेरे, कमलेश नायक, प्रमोद जैन, अनुराग जैन, शिव चौरिया आदि मान्यवर उपस्थित थे। कार्यक्रम का संचालन अजय टक्का मोरे ने किया। आभार प्रदर्शन संतोष जैन ने किया। महापौर दयाशंकर तिवारी के संकल्पना से नागपुर महानगर पालिका की ओर से 75 नेत्र परीक्षण शिविर, 75 दंत परीक्षण शिविर व 107 स्वास्थ्य शिविर शहर के विविध भागों में आयोजित किए जा रहे हैं। शिविर का लाभ ज्यादा से ज्यादा नागरिक ले, ऐसा आह्वान शहर के महापौर दयाशंकर तिवारी ने किया है। महात्मे आई बैंक के सहयोग से इन शिविरों का आयोजन हो रहा है। कार्यक्रम को सफल बनाने हेतु अजय टक्का मोरे, सोनू जैन, रुपेश टक्का मोरे, हितेश जैन, लोकेश टक्का मोरे, योगेश जैन, सम्यक जैन, संस्कार टक्का मोरे, ऋषि जैन, बाबूलाल टक्का मोरे आदि कार्यकर्ता तथा पदाधिकारियों का अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान रहा। महिमा महिला urban credit cooperative society limited Nagpur के नए साल के उपलक्ष्य में पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत के हस्ते और नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष अश्विन मेहाड़िया, उपाध्यक्ष स्वप्निल अहिरकर, युवा कांग्रेस नेता रवि पौनीकर के प्रमुख उपस्थिति में कालदर्शिका का विमोचन किया गया। इस अवसर पर राजेश धापोड़कर, अविनाश जाम्भुलकर, सुधाकर सोनकुसरे, सागर चांदेकर और सभी व्यापारीगण उपस्थित थे। नागपुर के लेखक, चिंतक, समाज सुधारक, वरिष्ठ समाजसेवी शरद गोपीदास बागड़े ने अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय जगत में अपनी सोच, विचार, आध्यात्मिक चिंतन, लेखन से एक उत्कृष्ट लेखक, चिंतक, समाज सुधारक के रूप में अपनी एक अति विशिष्ट पहचान बनाई है। शरद बागड़ी के सामाजिक कार्यों, समाज में योगदान के लिए भारत सरकार द्वारा दिए जाने वाला सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से एक पद्मश्री सम्मान के लिए शरद बागड़ी का नामांकन किया गया है। शरद बागड़ी को अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय पुरस्कार व सामाजिक, राजनीतिक, व्यावसायिक संस्थानों के अनेक प्रदेशों के राज्यपालों, मुख्यमंत्रियों, केंद्रीय मंत्रियों द्वारा सम्मानित किया जा चुका है।
देशों में सामाजिक राजनीतिक समस्याओं पर कार्यरत अंतर्राष्ट्रीय संस्था World Constitution and Parliament Association America की सदस्यता United Nations Economic Cultural Social Council में शरद बागड़ी को वॉलंटियर का सर्टिफिकेट दिया गया। शरद बागड़ी की विशेष उपलब्धियों में भारत सरकार डाक विभाग द्वारा शरद बागड़ी की विशेष डाक टिकट जारी की गई। नासा के मंगल ग्रह मिशन 2026 में विविध देशों के कुछ गणमान्य विभूतियों महानुभावों के नाम मंगल ग्रह पर जाएंगे। अंतर्राष्ट्रीय मैगजीन ग्लोबल अचीवर्स के भारतीय संस्करण द्वारा 100 इंस्पायरिंग इंडियन की सूची में अनेकों नोबल, पद्मश्री, पद्म भूषण पुरस्कार प्राप्त व्यक्तियों के साथ शरद बागड़ी का भी नाम दर्ज किया गया है। प्रसिद्ध कथक नर्तक पद्म विभूषण से सम्मानित पंडित बिरजू महाराज का हार्ट अटैक से निधन हो गया। वे 83 साल के थे। उन्होंने दिल्ली के साकेत अस्पताल में अंतिम सांस ली। उन्हें सरोद और वायलिन बजाने का शौक था। वो 500 ठुमरी जानते थे। उनके नए नए क्रिएशन अनगिनत हैं। 12 वर्ष की उम्र में ही वे कुशल नर्तक बन गए। देश विदेश में कई स्टेज शो भी किए। शतरंज के खिलाड़ी जैसी चर्चित फिल्म के लिए नृत्य निर्देश किया। उसके बाद देवदास, डेढ़ इश्किया, उमराव जान, बाजीराव मस्तानी जैसी फिल्मों में नृत्य निर्देशन किया। बाजीराव मस्तानी के मोहे रंगदो लाल गाने के लिए उन्हें फिल्म फेयर पुरस्कार भी मिला था। संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार, कालिदास सम्मान भी मिला। काशी हिंदू विश्वविद्यालय और खैरागढ़ विश्वविद्यालय ने उन्हें डॉक्टरेट की मानद उपाधि भी दी थी। 2012 में विश्वरूपम फिल्म के नृत्य निर्देशन के लिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी मिला था। बिरजू महाराज को Arvind Indo Public School Saoner ने एक शोक सभा आयोजित कर भावभीनी श्रद्धांजलि दी। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्रा ने शोक संवेदना व्यक्त करते हुए कहा कि उनकी कमी वर्षों तक पूरी नहीं हो पाएगी। गीत संगीत एवं नृत्य की दुनिया के लिए ये एक अपूरणीय क्षति है। रूबी सोशल वेलफेयर सोसाइटी द्वारा आयोजित 3 दिवसीय वार्षिक स्नेह सम्मेलन 14 जनवरी, 15 जनवरी और 16 जनवरी को लिया गया, जिसमें संस्था के अध्यक्ष रुबीना पटेल, कार्यकारिणी सदस्य स्टाफ, मुस्लिम महिला मंच के सदस्य, समूह की किशोरवयीन लड़कियां, उनके माता पिता और वॉलंटियर्स भी सम्मिलित थे। शुक्रवार 14 जनवरी के दिन किशोरवयीन लड़कियों की खेल प्रतियोगिता आयोजित की गई, जिसमें 3 पैर की दौड़, कबड्डी, पतंग उत्सव लिया गया। मकर संक्रांति काइट फेस्टिवल के माध्यम से नायलॉन मांझा के उपयोग न करने का संदेश भी दिया गया, क्योंकि इसका उपयोग पशु, पक्षी और मनुष्य के लिए भी हानिकारक है। इसके कारण बहुत सारी दुर्घटनाएं भी होती है। किशोरवयीन लड़कियों द्वारा ये संदेश दिया गया, पतंग उड़ाना और कबड्डी खेलना सिर्फ लड़कों का ही खेल नहीं है, और इस पहल के माध्यम से इस प्रकार के लैंगिक भेदभाव को चुनौती भी दी गई। शनिवार 15 जनवरी को किशोरियों के साथ डिबेट स्पर्धा ली गई, जिसका विषय बलात्कार के लिए छोटे कपड़े जिम्मेदार है या नहीं था। उपस्थित किशोरियों ने तथा संस्था के कार्यकर्ताओं ने भाग लिया और अपने विचारों के माध्यम से जमकर वाद विवाद किया। क्विज कॉन्टेस्ट, सामान्य ज्ञान प्रतियोगिता ली गई, जिसमें बस्ती की किशोरियों ने भाग लिया।
जरीपटका स्थित जी कुमार आरोग्य धाम में आरोग्य धाम हेल्थ केयर सोसाइटी के तत्वावधान में हड्डी घनत्व जांच, ब्लड शुगर की जांच व इम्यूनिटी काढ़ा वितरण शिविर का उद्घाटन एडवोकेट माधवदास ममतानी के हस्ते दीप प्रज्वलित करने के पश्चात किया गया। शिविर के शुभारंभ में श्री गुरु नानक देव, भगवान धन्वंतरी व गुरु हरिकृष्णन देव की तस्वीरों पर माल्यार्पण किया गया। इस अवसर पर डॉक्टर अंजू ममतानी ने मरीजों को बताया कि घर घर में आयुर्वेद के अपने आदर्श वाक्य को ध्यान में रखते हुए Arogya Dham health care society Ayurveda के पारंपरिक विज्ञान के प्रचार में विश्वास करती है। अपने प्रसार को बढ़ावा देने के लिए मध्य भारत और आसपास के विभिन्न स्थानों पर नियमित स्वास्थ्य जांच शिविर व व्याख्यान आयोजित किए जाते हैं, जिसके अंतर्गत ये 179वां शिविर था। डॉक्टर जे.एम. ममतानी ने बताया कि वात रोग निदान शिविर में संधिवात, spondylitis, slip disc, sciatica, gout, गाठियावात, frozen shoulder आदि वात रोगों के मरीजों ने लाभ लिया। शिविर में आए हुए मरीजों की फिजियोथेरेपी व पैथोलॉजी तथा पंचकर्म चिकित्सा अल्प दरों में की गई। फिजियोथेरेपिस्ट ने मरीजों को वात रोग में उपयोगी व्यायाम व चिकित्सा की जानकारी दी। इम्यूनिटी स्पेशल अंक सभी मरीजों को निःशुल्क दिया गया। आज 15+ और 45+ आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण NAGPUR महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 15+ और 45+ आयु वर्ग के सभी नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पौली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। प्रहार जनशक्ति पक्ष टाकलघाट गांव शाखा में NAGPUR ग्रामीण जिला उपाध्यक्ष नीलेश माहुरकर के शुभ हस्ते हिंगना तालुका के टाकलघाट गांव के किसान व युवा कार्यकर्ताओं ने सेवा बंधन मानकर प्रहार जनशक्ति पार्टी में प्रवेश किया। जनता की सेवा करके उचित विकास कार्य पूरा करने हेतु कार्यकर्ता प्रहार जनशक्ति पक्ष में प्रवेश करना पसंद करते हैं। पार्टी प्रवेश के अवसर पर प्रहार जनशक्ति पक्ष के नेता विजय पसारे और अन्य पदाधिकारी उपस्थित थे। पार्टी प्रवेश करने वालों में देवीदास देबुरकर, नाना अवचट, नंदकिशोर लाजुरकर, अरुण शर्मा, राहुल परतेकी, खुशल झाते आदि उपस्थित थे। कन्हान शहर विकास मंच की ओर से राजमाता जिजाऊ, क्रांति सूर्य सावित्रीबाई फुले और स्वामी विवेकानंद की संयुक्त जयंती पर कार्यक्रम का आयोजन प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के सामने ग्रीन जिम परिसर में किया गया। कार्यक्रम के अध्यक्ष NAGPUR जिला ग्रामीण पत्रकार संघ उपाध्यक्ष मोतीराम राहाटे, प्रमुख अतिथि पत्रकार कमल यादव, मराठा सेवा संघ कन्हान के कार्यकर्ता, मंच मार्गदर्शक भरत सावले, परमात्मा एक दंडापट्टा अखाड़ा नीमखेड़ा के मार्गदर्शक वसाद वखलकर के हाथों से राजमाता जिजाऊ, क्रांति सूर्य सावित्रीबाई फुले और स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर दीप प्रज्वलन कर अभिवादन किया गया। मोतीराम रहाटे, शांताराम जलते, भरत सावले ने राजमाता जिजाऊ, स्वामी विवेकानंद, सावित्रीबाई फुले के जीवन पर प्रकाश डाला। इस अवसर पर परमात्मा एक दंडापट्टा अखाड़ा नीमखेड़ा के सावी वखलकर, साक्षी सूर्यवंशी, अविनाश वखलकर, उर्शी मलेवार, अलकेश वखलकर, चकुली बावने, बुलबुल वखलकर, शीतल वखलकर, राहुल वखलकर, आदित्य बावने तथा अन्य छात्र एवं छात्राओं को अच्छे कार्य करने पर उनको नोटबुक व एक पेन देकर सम्मानित किया गया। राष्ट्रीय युवा दिवस हर्षोल्लास से मनाया गया। कार्यक्रम में कन्हान ग्रामीण पत्रकार संघ के सचिव सुनील सरोदे, प्रभाकर रुंघे, गौरव भोयर आदि मंच पदाधिकारियों ने सहयोग किया। रामटेक तालुका के कांद्री माइन मनसर के प्रकाश हाई स्कूल और तालुका के जूनियर कॉलेज कांद्री माइन मनसर में हाल ही में आयोजित रक्तदान शिविर में 54 रक्तदाताओं ने रक्तदान किया और 101 जरूरतमंद लोगों को कंबल दिए गए। ग्राम हित शिक्षण मंडल के दिवंगत अध्यक्ष जिला परिषद के प्रथम उपाध्यक्ष स्वर्गीय बलिराम जी दखने की 101वीं जयंती तथा राष्ट्रीय युवा दिवस के अवसर पर रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता सोसाइटी के अध्यक्ष doctor Rajendra Dakhane, doctor Rashmi Verma, Live Earth Foundation के अध्यक्ष अशोक खोबरागड़े, वेस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड के प्रबंधक आनंद चौक से समूह शिक्षा अधिकारी संगीता तभाने, शिक्षा विस्तार अधिकारी रामटेक, प्राचार्य मिलिंद वानखेड़े, पत्रकार मालवीय, दखने हाई स्कूल की प्रधानाध्यापिका विशाखा ठमके, विकास प्राथमिक विद्यालय के प्रधानाध्यापक एवं विदर्भ प्राथमिक शिक्षक संघ के सचिव खिमेश बढ़िये, प्रबंधक भूविज्ञान प्रफुल्ल सिंह, मुख्य प्रबंधक सत्यजीत दत्ता, प्रफुल्ल राउत, संगई महात्मा फुले विद्यालय के प्रधानाध्यापक धीरज यादव उपस्थित थे। कोविड-19 की पृष्ठभूमि में सरकार को अपने पिछले अनुभव को देखते हुए कोविड-19 से लड़ने के लिए बड़ी मात्रा में रक्त की आवश्यकता होगी। प्राचार्य मिलिंद वानखेड़े ने बताया कि रक्तदान शिविर का आयोजन प्रकाश हाई स्कूल व जूनियर कॉलेज की ओर से सामाजिक जिम्मेदारी के लिए किया गया था। शहर के आसपास के इलाकों में हाल ही में हुई भारी ओलावृष्टि की वजह से किसानों के खेतों की फसलों को भारी नुकसान हुआ है। वहीं खेतों में बड़े पैमाने पर खड़ी फसल बर्बाद हुई है, जिसमें किसानों का लाखों रुपए का माल तबाह हो गया है। खेतों में कपास, गेहूं, चना फसलें बर्बाद हुई है। करमभाट, पारडी, खंडाला भाग, माहिरी, इटगांव, दिगलवाड़ी, पारशिवनी, पालोरा गांव में बड़े पैमाने पर बारिश की वजह से फसलों की तबाही हुई है, जहां 400 से 500 हेक्टेयर में किसानों की फसल को ओले गिरने से नुकसान होने की जानकारी अधिकारियों ने दी।
इसी के मद्देनजर विधायक आशीष जायसवाल के साथ जिला परिषद सदस्य अर्चना भोयर, तालुका कृषि अधिकारी गच्छे तथा गट विकास अधिकारी पंचायत समिति पारशिवनी समेत अन्य अधिकारियों ने क्षतिग्रस्त इलाकों का जायजा लिया और संबंधित अधिकारियों को जल्द से जल्द पंचनामा करने और किसानों को मुआवजा देने का निर्देश भी दिया गया। साथ ही तहसीलदार ने भी तुरंत पटवारी के किसानों के फसल का सर्वेक्षण करने के आदेश दिए। बड़ी संख्या में किसानों ने अपनी पीड़ा सुनाते हुए नुकसान की जानकारी दी। पीड़ित किसानों के प्रतिनिधिमंडल ने सरकार से बारिश से हुए नुकसान की तत्काल भरपाई करने की मांग भी की है। राज्य के पशुपालन, दुग्ध व्यवसाय विकास, खेल एवं युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने संबंधित अधिकारियों को मिहान परियोजना के लिए भूमि अधिग्रहण से प्रभावित खापरी के लोगों के पुनर्वास के कार्य को गति देने के निर्देश दिए हैं। इसी कड़ी में उन्होंने स्थानीय युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराने की दृष्टि से उद्यमियों की एक बैठक का आयोजन करने के भी निर्देश दिए हैं। केदार सोमवार को मिहान में खापरी रेलवे गांव के पुनर्वास प्रक्रिया को लेकर आयोजित एक समीक्षा बैठक को संबोधित कर रहे थे। इस अवसर पर प्रकाश नागपुरे, NAGPUR APMC उपाध्यक्ष अवंतिका लेकुरवाले, मेघा मानकर, जिला परिषद सदस्य शिरीष पांडे, अपर कलेक्टर प्रकाश पाटिल, मिहान के अधिग्रहण और पुनर्वास सलाहकार SK Chatterjee, मुख्य अभियंता हेमा बड़े, कार्यवाहक उपजिलाधिकारी पुनर्वास प्रमिला जाखलेकर, उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी NAGPUR जिला परिषद ने बैठक में भाग लिया। केदार ने आगे कहा कि खापरी के ग्रामीणों को अन्य गांवों में लागू मापदंडों के आधार पर भूखंडों का वितरण करना अत्यंत आवश्यक है। इसलिए तमाम अधिकारी बैंक धारकों और गैर धारक किसानों को भूखंडों के वितरण की योजना बनाएं, उन्होंने निर्देश देते हुए कहा। उन्होंने उद्यमियों से ये सुनिश्चित करने के लिए भी कहा कि स्थानीय लोगों को आजीविका कमाने के अवसर के तौर पर रोजगार दिया जाए। संभागीय आयुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा ने कहा कि अक्सर महिलाओं को कार्यस्थल पर यौन शोषण का शिकार होना पड़ता है, अतः उन्हें सतर्क रहना चाहिए और विशाखा समिति के प्रावधानों की मदद लेनी चाहिए। वे सोमवार को विभागीय आयुक्तालय में महिलाओं को अत्याचार से बचाने के अधिनियमों पर आयोजित कार्यशाला में भाग लेने वाली महिलाओं की बैठक को संबोधित कर रही थी। अधिवक्ता स्मिता सिंगलकर ने सभा में भाग लेने वाली महिलाओं को सुरक्षा के लिए उपलब्ध प्रावधानों पर मार्गदर्शन किया। इस अवसर पर आशा पठान, अपर्णा कोल्हे, सोनाली वाघ, नायब तहसीलदार कविता गेडाम आदि जिला परिषद के पदाधिकारी एवं स्थानीय महिलाएं उपस्थित थे। विधान परिषद के सदस्य चंद्रशेखर बावनकुले ने हाल ही में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के NAGPUR स्थित मंडल कार्यालय में रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल से मुलाकात कर ज्ञापन सौंपा और कामठी वार्ड 15 रमानगर रेलवे क्रॉसिंग परिसर में 60 से 70 लोगों द्वारा किए गए अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई को रोकने की मांग की है। इस अवसर पर नगर सेविका संध्या रायबोले, नगर सेवक लाल सिंह यादव, पूर्व नगर सेवक जगदीश मेश्राम, भाजपा शहर महामंत्री उज्जवल रायबोले, विक्की बोमले, जितेंद्र खोबरागड़े सहित शंकर चौरे, गुलाबराव रामटेके, सिद्धार्थ उके, रणजीत कामले, प्रकाश टेम्बरे, दिलीप रामटेके, संतोष जाधव, बकमलेश नेवारे, सुरेश टेम्भरे, सोनू शेंडे आदि उपस्थित थे।
हाल ही में राजमाता मां जीजाऊ की जयंती पर सखी मंच कन्हान की ओर से महिलाओं के सम्मान में नगराध्यक्षा करुणा आष्टनकर की अध्यक्षता में सफलतापूर्वक एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। नीतू तिवारी के निवास स्थान पर यह कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में अध्यक्ष के रूप में करुणा आष्टनकर ने महिलाओं को प्रेरणा मिले इस तरह प्रबोधन कर महिलाओं का उत्साह बढ़ाया। इस कार्यक्रम में सफलतापूर्वक आयोजन में सखी मंच की अध्यक्षा नीतू तिवारी, वैशाली थोरात, ममता दास, शारदा शिंदे, वैशाली देविया, सुनीता दुबे, रीता तिवारी, मंगला पिल्ले, यशोदा मुन्नीबाई, सोफिया शेख और प्रभाग की पार्षद रेखा टोहने उपस्थित थी। NAGPUR सुधार प्रन्यास के विश्वस्त संदीप इटकेलवार को ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के एक प्रतिनिधि मंडल ने सड़क डामरीकरण के लिए ज्ञापन सौंपा। ये सड़क ताजबाग शरीफ के ठाकुर प्लॉट एक मीनारा मस्जिद अब्दुल गनी कुरैशी प्लॉट 2 से लेकर इकबाल शेख का मकान प्लॉट 94 तक और राजू फोटो वाले के घर से लेकर नाजिश सर के घर तक खसरा 39, 40, 41 और Nirala society ring road Salim painter के घर के पास से लेकर बीसा बाबा दरगाह मस्जिद कंजुल ईमान तक है। काफी सालों से इस रोड का डामरीकरण नहीं हुआ है और नागरिकों को आवाजाही में परेशानी होती है। इस रोड के डामरीकरण जल्द से जल्द करवाने का आश्वासन संदीप इटकेलवार ने दिया है। ज्ञापन सौंपते समय शकील पटेल, इसहाक मंसूरी, शमीर भाई, आयुब शेख, शकील शेख, शमसुद्दीन ताजी, नूरू भाई कबाड़ी, MIMIM के कार्यकर्ता और पदाधिकारीगण उपस्थित थे। Maharashtra English school trustees association MESTA ने स्कूलों को फिर से खोलने का फैसला किया है। इस फैसले की घोषणा मेस्टा के अध्यक्ष संजय तायडे ने की। उन्होंने कहा कि छात्रों को उनके माता पिता की सहमति हासिल करने के बाद ही स्कूलों में जाने की अनुमति दी जाएगी। पूरे महाराष्ट्र में लगभग 18,000 स्कूल मेस्टा के अंतर्गत आते हैं। तायडे ने कहा कि एसोसिएशन ने राज्य सरकार से स्कूलों को फिर से खोलने के लिए कई अनुरोध किए हैं। अन्य सभी एजेंसियों को सामान्य रूप से काम करने की अनुमति के साथ केवल शैक्षणिक संस्थाओं को ही क्यों बंद किया जा रहा है। तायडे ने कहा कि सभी सदस्यों के साथ चर्चा के बाद मेस्टा ने शहरी क्षेत्रों में कक्षा 8वीं से 12वीं तक और ग्रामीण क्षेत्रों में कक्षा 1ली से 12वीं तक के स्कूलों को फिर से खोलने का फैसला किया है। सभी कोरोना मानदंडों का पालन करते हुए शिक्षण संबंधित कार्यों का संचालन किया जाएगा।
तो NAGPUR हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।